फ्राइट चीजों से एक्स्ट्रा तेल निकालने के लिए अग्बार का इस्तेमाल खतरना अगर आप उन्ही लोगों में से हैं जो समोसा, पकोड़े, वड़ा जैसी फ्राइट चीजों से ओयल निकालने के लिए अग्बार का इस्तेमाल सकते हैं आपको अभी इसी वस्त इस अगत को छोड़ दिबह चाहिए ये आपके लिए हतना साबित हो सकती है दराशल अग्बार आजानी से उप्लत हो जाता है और टिश्यू, कीचन डोल्स या पेपर टावल के मुकाबले इसकी कीमत भी कम पड़ती है इसलिए लोग इसका ऐसा इस्सेमान करते हैं शायद ऐसा करने वाले लोगों को इस बात का जरा भी अन्दाजा नहीं हुटा होगा की अग्बार में रखा या रिप्टा हुआ खाना खाने से कैंसर का जोचिम बढ़ जाता है फ्रेंक्स नियूं तो तरीवी चीजें खाना अपने आप में ही अस्वस्थाकार एंड लेकिन जब इसे अग्बार में लपीटा जाता है तो इसका नुक्सान बढ़ जाता है आपने कभी धियान दिया है कि अग्बार या मैग्जीन की स्याई आपके खाने की चीज़ पर लग जाती है अग्बार में स्याई पहलाने के लिए केमिकल का इस्तेमार किया जाता है अग्बार से जब C.I. आपके खाने में पहुंचती है तो यहाँ के सिस्टम में चली जाती है और बहुत सारी स्वास्ते समस्याएं पैरा सकती है इसे भी देखिए फ्रेंक जंग पूर्ड नौ कारणों से स्वास्त के लिए है हानिकारत शरीर के सारे अपश्टिक पदात मल के द्वारा बहार निगल जाते हैं लेकिन यह सियाई शरीर में ही रह जाती है अहार विशेशग्य दीपशी का अग्रावाल कहती है कि यह सियाई ही आपके फेपड़ों और किद्नी को नुक्सान पहुचा सकती है आपको पासें से संबंदित समस्क्याएं हो सकती है हार्मोन प्रभावित हो सकते हैं और यह भी शाबित हो चुका है कि इसका असर दिल पर भी पड़ता है फिर्ट अग्बार में सियाई को गारा करने के लिए पेटोरियम बेस मिनरल ओयल का इस्तेमाल भी किया जाता है वहीं इसे सुखाने के लिए कोबोर्ड बेस तक्वों का इस्तेमाल होता है इन दोनों का सेवन गंभी स्वाथ समस्क्याएं पैदा कर सकता है अगर आपको रखता है कि मैग्जिन के पेपर बे अच्छी सियाई इस्तेमाल होती है जो आप ठीखाने की चीजों में नहीं लगती तो आज गलत है मैग्जिन के पेपर में ग्लास के लिए इस्तेमाल किये जाने वाले केमिकर आप को नुक्रांग पहुँचा सकते है लगते हैं तो इन्हें बल्क में खरीदें सस्ते पढ़ते हैं इसके अलावा जरूरत पढ़ने पर प्लेंग शीट भी इस्तेमाल में लाई जा सकती है थैंक्स पर वाचिन ओ वीडियो पीज आइक करने सब्सक्राब बचना थैंक्यू बाई